स्वागत और अभिनंदन। आज आपके लिए ऐसी जानकारी दूंगा भाइयों कि गर्मी का ये सीजन चल रहा है, हालांकि लॉकडाउन होने की वजह से खाना पीना भी दुश्वार हो गया है लोगों का। जो चीज़ खाने को मिलना चाहिए वो नहीं खाने को मिल पा रही है। मार्केटें सही से खुल ही नहीं पा रही हैं, आदमी कहीं निकल बैठ ही नहीं पा रहा है। देखो भैया कब तक ये चले लॉकडाउन की नौटंकी, इसका अभी समय आ ही चुका है। सरकार के हिसाब से तो इसको अभी जो है लंबाई खींचना है, फिर आ जाएंगे हाथ जोड़ करके, हे जनता भाई और बहनों, पंद्रह दिन और झेल लीजिए लॉकडाउन के लिए। खैर जाने दो, हर किसी का टाइम होता है। तो आज आपको बताऊंगा कि कच्चे आम को कैसे गर्मियों में सेवन करें। हालांकि कच्चे आम के फ़ायदे और नुकसान दोनों ही होते हैं, किंतु आज आपको जानकारी मिलेगी कि कच्चे आम के सबसे पहले जानना है फ़ायदे क्या होते हैं। ये गर्मी की ऋतु चल रही है, कच्चे आम मुझे लगता है आ जाना चाहिए अब तक, बड़े-बड़े हो गए होंगे निश्चित रूप से। लेकिन चूंकि बाज़ारें बंद हैं, बाज़ारों तक पहुंच नहीं पा रही हैं कोई चीज़ें। इस कच्चे आम को कुछ लोग सेवन अगर जिनके लिए भूख प्यास नहीं लगती है, जिनका पेट साफ नहीं होता है, जिन्हें गर्मियों में कमजोरी की वजह से या बीपी लो होने के कारण पसीना ठीक से नहीं आ पाता है, क्योंकि पसीना निकलना बहुत ज़रूरी है, तो भाइयों और उन लोगों के लिए जिनका मुंह का स्वाद बिगड़ गया है, जिनके शरीर में आलस आ गया है, तो वो लोग कच्चे आम के पन्हा को पिए। ये हमारे आयुर्वेद के ग्रंथों में वर्णित है। ये कैसे बनेगा, कैसे इसका सेवन किया जाएगा, हम आपको अभी तुरंत बताते हैं। सबसे पहले आपको करना क्या है, एक चीज़ और ध्यान रखना, कच्चे आम के पन्हा को पीने वाला व्यक्ति कभी नपुंसक नहीं हो सकता है। अगर किसी के लिए नामर्दी की शिकायत हो रही है तो वो कच्चे आम के पन्हा को जरूर पिए। आइए मैं बताता हूँ कि कच्चे आम के पन्हा को कैसे बनाया जाए।
कच्चे आम के पना आपको बनाना है कि आम को लेना है, कच्चे आम को, और उसके लिए वैसे तो कंडों की आग में उसके लिए भून लिया जाता है, लेकिन अगर आप शहर में रहते हैं तो करना क्या है, कच्चे आम को छील करके उसका गूदा निकाल लीजिए, उसका गूदा निकाल लीजिए और उसके लिए फिर उबाल लीजिए पानी में डाल करके। अब वो कैसे आप करेंगे, तो करना यूँ है कि आप आम को ऐसे भी डाल दीजिए। दूसरा तरीका ये है, सीधे सीधे आम को डाल दीजिए पानी में और इसको खौलने दीजिए, आलू की तरह उबल जाएगा तो उसके छिलके को उतार के अलग कर लें और उसके अंदर जो गूदा जैसा होगा उसको निकाल के मथ लीजिए मिक्सी से, या जिसके घर पे मिक्सी नहीं है तो वो ऐसे ही लोटे में, कटोरे में पानी डाल करके एक गिलास पानी में कम से कम 50 ग्राम होना चाहिए ये आम का गूदा, और उसको मथ लीजिए। उसमें मथ, अगर आप मिक्सी से बना रहे हैं तो आपको क्या करना है कि इसको मिक्स करिए और इसमें काला नमक डाल दीजिए स्वाद अनुसार, और 5 काली मिर्च डाल दीजिए, और इसमें पुदीना की पत्तियां डाल दो, कम से कम 10 ग्राम, 10 से 20 ग्राम डाल दीजिए। इसके अलावा भुना हुआ जीरे का पाउडर डाल दीजिए 1/4 चम्मच, और इसमें अगर आप डालना चाहते हैं तो 10-5 किशमिश भी डाल दीजिए, और इसमें आप शक्कर डाल दीजिए, मिश्री डाल दीजिए, जो भी डालना चाहें मीठे में, ये चीनी या मिश्री, और इसको बना लीजिए जैसे कि मैंगो शेक बनता है उसी तरह से। फिर आपको क्या करना है, इसमें थोड़े से बर्फ़ के टुकड़े डाल लीजिए और आप इसको पियो। जो व्यक्ति ऐसे पन्हा को, कच्चे आम के पन्हा को रोज़ाना 1 से 2 टाइम पीता है, एक एक गिलास, तो आप सच मानिए शरीर में इतनी फुर्ती रहती है, चुस्ती रहती है, चमक रहती है उसकी आंखों में, उसकी त्वचा में, और उसके अंदर, क्योंकि आम जो है ना, कामदेव का सूचक है, आम, आम फलों का राजा है, तो राजा इसलिए बोला है, इसमें बहुत ज़्यादा एनर्जी होती है। और आप इस तरह से अगर आम के पना को लेते हैं तो कोई नुकसान नहीं देगा, मैं गारंटी दे रहा हूँ। आप सुबह के लिए 10 बजे के बाद आप ले सकते हैं, ओके, दस बजे के बाद नाश्ता करने के आधे घंटे बाद आप इसे पी लीजिए। आप दिन में कहीं भी घूमने जाएंगे, ऑफिस में काम कर रहे हैं, जिनको चक्कर आता है, कमजोरी है, जिनका स्वास्थ्य अच्छा नहीं रहता है, जिनको श्वास फूलता है, जिनको अपच है, गैस है, कब्ज है और जिनकी मर्दाना ताकत कमज़ोर हो रही है, तो वो लोग कच्चे आम का पना पिएं। एक टाइम तो सुबह का है दस के बाद, दूसरा है तीन बजे से लेकर के रात के, अब चूंकि गर्मी पड़ रही है तो तीन बजे से लेकर के रात के सात आठ बजे तक आप इसको ले सकते हैं। आप दो गिलास भी पी सकते हैं, कोई इसका साइड इफ़ेक्ट नहीं है। हाँ, कच्ची अमियाँ जो बच्चे लगातार खाते हैं, बहुत ज़्यादा कच्चे आम की चटनी खाते हैं, उनको ज़रूर जो है शिकायत ये होती है, उनको खुजली हो सकता है, उनकी आँखों में जैसे टूटना कहते हैं, आँखों में कीचड़ आ, चीपड़ आ जाते हैं, कीचड़ आ जाते हैं, सूज जाती हैं, सो के उठते हैं तो चिपक जाती हैं। ऐसे गांव देहात के बच्चे इस तरह से आम का सेवन ना करें, क्योंकि आम के अंदर, कच्चे आम के अंदर अग्नि तत्व ज़्यादा होता है। तो जिन्हें अपनी सेक्सुअल एनर्जी को सेक्सुअल आग के लिए बढ़ाना है और जिनका तनाव नहीं आता है, सेक्स की इच्छा नहीं होती है, जिन पुरुषों और स्त्रियों के लिए, उनके लिए यह वरदान है। आम का पन्हा जरूर पियो, ये हमारी देसी जड़ी बूटियों के अंतर्गत आता है। फिर मिलूंगा नई जानकारी के साथ। ओम शांति।